So hello everyone, I welcome you all to Let's Crack UPSC CSE. So आज का जो The Hindu analysis है संडे का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आज के दिन जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के टॉपिक्स हैं, ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट के टॉपिक्स हैं, वो हम लोग डिस्कस करते हैं। हिंदू में जो आता है हिंदू की वेबसाइट पे आता है और जो सोर्सेस हैं उसको फॉलो किया जाता है। सो, आज इतने सारे टॉपिक्स हैं that we are going to discuss. कुछ आपके पेपर में आए हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी सेक्शन में, कुछ वेबसाइट में हैं। सो uh, जैसे एक टॉपिक आपका मैराइन जियो हैजार्ड का कंसेप्ट है, ये हम लोग डिस्कस करेंगे। ये टॉपिक आपका ज्योग्राफी से भी बन जाता है, डिजास्टर मैनेजमेंट में भी ये टॉपिक बन जाता है। Marine geo hazard, vaccine inequity, ये आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पेज में द हिंदू के अंदर है। ये जो भारता भारतला स्यूचस तपानी, ये क्या है, ये भी हम डिस्कस करेंगे। इसमें प्रीलिम्स का एक क्वेश्चन आपका बन जाता है। Fall in e waste generation, ये भी अभी न्यूज़ में था तो ये हम लोग डिस्कस करेंगे। एन विजन मिशन, ये भी न्यूज़ में था, ये हम लोग डिस्कस करेंगे। Molecular basis of SARS C O V two, ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी पेज में है, ये हम डिस्कस करेंगे। ब्लू कोरल के बारे में साइंस एंड टेक्नोलॉजी पेज में द हिंदू के हैं। लिग्नम विटाए, ये आपका वेबसाइट से है हिंदू के। तो सारे के सारे आज के टॉपिक्स हैं, आ, क्योंकि संडे को जैसे मैंने आपको कहा कि हम लोग का जो डिस्कशन है बेसिकली ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट और साइंस, तीन एरियाज पे आपका रहता है और तीन क्वेश्चंस हैं प्रीलिम्स के अंदर जो कि तीन डिफरेंट टॉपिक्स प्रीलिम्स के लिए आपके लिए कवर हो जाते हैं। So we are going to discuss that also. तो इसमें कुछ टॉपिक्स आपके द हिंदू के पेपर में, कुछ वेबसाइट पे। So this session is presented by me, my name is Saurabh Pandey. IAS exam की तैयारी कर रहे हैं, अनअकैडमी से जुड़ सकते हैं। सिक्सटीन ऑफ जून तक का आपके पास मौका है। आ, जो महा मेगा सब्सक्रिप्शन आपका चल रहा है उसका बेनिफिट उठाने का मेरे द्वारा एग्रीकल्चर ऑप्शनल लॉन्च किया जा रहा है, वो मैंने आपको इन्फॉर्म भी किया हुआ है। जुलाई फाइव से पहला पेपर, जुलाई थर्टीन से दूसरा पेपर, दोनों ऑलरेडी लॉन्च्ड हैं, दोनों ही पेपर ऑलरेडी लॉन्च। आप मेरे प्रोफाइल में जाएंगे तो आपको मिल जाएगा। अनअकैडमी में आपको ज्वाइन कैसे करना, अनअकैडमी डॉट कॉम में जाके UPSC CSE select करना, कोड यूज़ करना that is S P L I V E. आप प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। आइकॉनिक में आपको जो है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपको मेंटर असाइन रहता है। देखो कॉम्बो, ये जो प्राइस है महा महा या मेगा सब्सक्रिप्शन ऑफर है, ये सिक्सटीन तक है। तो आज थर्टीन है, फोर्टीन है, फिफ्टीन है और सिक्सटीन है। सो इसको आप डिले नहीं करो, क्योंकि जैसा मैंने कहा कि एग्रीकल्चर ऑप्शनल भी लॉन्च ऑलरेडी हो चुका है, तो वो शुरुआत हो रही है। उसके बाद जीएस के जितने भी सब्जेक्ट आप देख सकते हो, दूसरे ऑप्शनल से आप देख सकते हो। सो ये आप ज़रूर से ज्वाइन करें। आ, अगर आप कोड इस्तेमाल करते हैं S P L I V, amount will reduce by thirty five percent, thirty five percent plus आपको बुक्स भी मिलेंगी जिसमें पूरा सिलेबस आपका कवर्ड रहेगा। लोन का प्रोसेस भी है, बुक्स हैं, लोन का प्रोसेस है, और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपके मेंटर्स होंगे। अनअकैडमी कॉम्बैट आई होप आपने इस आज का ज़रूर से दिया होगा। कोड पूछे, use the code S P L I V. और जिन्होंने अच्छी रैंक स्कोर किया आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशंस।
हर संडे को हिंदी और इंग्लिश में आपका होता है। So Unacademy civil service championship आज थी वैसे, तो अगले संडे को आपका कॉम्बैट होगा। तो आज अनअकैडमी सिविल सर्विस चैम्पियनशिप थी 10 से 12 बजे के बीच में, तो उसमें जिन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, टॉप रैंक आई है जिनकी, सभी को congratulation. So let's start. So the first topic is related with marine geo hazard. तो ये अगर आप देख लो तो ये आप समुद्र के नीचे का सतह है। अब समुद्र के नीचे की सतह जो है, क्या होता है कि ऊपर से जो भी समुद्र के ऊपर से आता है, नीचे वो जाके समुद्र की सतह में आ, सेटल होता चला जाता है। ठीक है, जैसे अगर आप देखो तो ये ऐसे नीचे सेटल होता चला जाएगा। अगर पानी का मूवमेंट, करंट का मूवमेंट होता है तो ये जो चीज़ें हैं वो डिस्ट्रीब्यूट होती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर ये इस तरीके से आपका ये कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल सेल्फ है, कॉन्टिनेंटल स्लोप है और फिर ये एबिस्मल प्लेन है, तो यहाँ से कोई भी सेडिमेंट आता है और वो इधर इकट्ठा होता चला जाता है। अगर ये इधर इकट्ठा होता चला गया और एक प्रॉपर ट्रांसपोर्टेशन आपका नहीं हुआ, सो what will happen कि फ्यूचर में पॉसिबिलिटी है कि यहाँ पे लैंडस्लाइड हो सकती है, मैराइन लैंडस्लाइड जिसे हम कहते हैं, या कई दूसरे जो हैजार्ड हैं वो आपके कंसिडर हो सकते हैं। तो इसी से रिलेटेड एक अभी स्टडी पब्लिश हुई है, मैराइन जियो हैजार्ड जिसे कहा जाता है। कि इसमें होता क्या है कि समुद्र के नीचे डीप ओशियन के अंदर मैराइन जो सेडिमेंट्स होते हैं, मतलब बहुत सारे जो कण हैं, बहुत सारे जो सेडिमेंट्स हैं वो आपके इकट्ठा होते चले जाते हैं और ख़ास तौर से वो नीचे तक मूव नहीं कर पाते हैं। जैसे अगर होता क्या है कि फॉर एग्जांपल अगर आ, जैसे अगर आप इस पिक्चर में देखो कि अगर प्रॉपर पा, पानी मूव कर रहा है सो साथ में जितने भी सेडिमेंट्स हैं वो भी समुद्र के नीचे नीचे तक मूव कर जाएंगे। बट कई बार क्या होता है कि आ, कई फैक्टर्स की वजह से ये सारा का सारा सेडिमेंट्स एक जगह इकट्ठा रह जाता है और इसमें पॉसिबिलिटी क्या रहती है कि बाद में फ्यूचर में आपकी देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी, क्योंकि ट्रांसपोर्ट प्रोसेस आपका पूरा अफेक्ट हुआ है, so there is a possibility of marine geo hazard. ये टर्म आपको याद रखना है, what is marine geo hazard. तो ये समुद्र के नीचे मैराइन जियो हैजार्ड आपको देखने को मिल सकता है and it may also be due to instability of the sea bed. Sea bed मतलब समुद्र की जो सतह है। So marine sediments interaction during their flow और the sea bed is crucial. ये देखो, ये जो इंटरेक्शन है कि सी बेड और जो डिफरेंट सेडिमेंट्स हैं उनके बीच का इंटरेक्शन किस तरीके से है, इसको स्टडी करना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर हमने इसको स्टडी नहीं किया so we will not be able to know about many hazards, जैसे लैंडस्लाइड है, जैसे और भी दूसरे जो भी problems, geographical, geological issues, seismicity जो आपको देखने को मिलती है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि जो सेडिमेंट्स हैं, जो कण हैं और सी बेड का इंटरेक्शन किस तरीके से है, अगर वो इकट्ठा होता चला जाएगा, इकट्ठा होता चला जाएगा तो what will happen, suddenly एक टाइम आएगा जब ये एकदम से गिरेगा और there will be a case of landslide. अगर बहुत ज़्यादा लैंडस्लाइड है तो it will generate huge waves also. तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना, what is marine geo hazard. तो यहाँ पे अभी स्टडी हुई है, इंडिया के ही साइंटिस्ट ने स्टडी की है न्यूजीलैंड के तारानाकी बेसिन के अंदर, और वहाँ पे उन्होंने ये स्टडी सामने आपकी रखी है। तो इंडिया के जो Wadia institute of Himalayan geology है उनके द्वारा स्टडी की गई और उन्होंने सारे पॉइंट्स रखे हैं।
Related with soil, sand, rock, जितना भी है न्यूजीलैंड के इस बेसिन के बारे में। तो आपको ये प्रीलिम्स के लिए भी याद रखना चाहिए कि तारानाकी बेसिन कहाँ लोकेटेड है, न्यूजीलैंड के पास लोकेटेड है तारानाकी सेट। तो ये ज्योग्राफी का प्रश्न बन जाता है, ज्योग्राफी का बहुत अल्टीमेट प्रश्न बन जाता है जो आपने बिल्कुल स्टैटिक पार्ट में नहीं पढ़ा होगा। Marine geo hazard, what is marine geo hazard, ये पॉइंट याद रखना। आप इसमें डायग्राम भी ड्रॉ कर सकते हैं और इसमें आप पूरे तरीके से अच्छा आंसर लिख सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है will 25% vaccine of private hospital aggravate inequity. अब देखो इस पर चर्चाएं आपकी होती रहती हैं और रिलेवेंट भी है चर्चाएं, क्योंकि देखो डेमोक्रेसी में बहुत सी बातें आपकी रहती हैं जिनको हम चर्चा करते हैं और उसके बारे में बहुत सारी चीज़ें जानते हैं। इससे पहले let me inform you कि जो हमारा सेशन होता है मंडे टू सैटरडे वो आपका नाइन फिफ्टीन को होता है, नाइन फिफ्टीन ए एम को होता है। बाकी इस संडे को जो सेशन होता है वो आपका ट्वेल्व पी एम को आपका स्टार्ट होता है, कभी ट्वेल्व पी एम से ट्वेल्व फिफ्टीन के बीच में आपकी शुरुआत हो जाती है। तो पिछले संडे में पावर कट था, उस वजह से थोड़ा सा टू आवर्स का डिले हुआ था। आज सब कुछ नॉर्मल है, so we are taking the session. तो यहाँ पे क्या, will 25% vaccine for private hospital aggravate inequity, ये एक अच्छा पॉइंट है। देखो क्या है कि अगर आपके पास 100 वैक्सीन है, ठीक है, 100 वैक्सीन है, 100 वैक्सीन में आपने कह दिया 75% मतलब सरकारी तंत्र प्रोक्योर करेगा और फ्री में देगा, और 25% जो है वो प्राइवेट सेक्टर प्रोक्योर करेगा और वो पेड देगा। अब यहाँ पे चर्चा ज़रूर मतलब चलती जा रही है, क्योंकि क्या है कि ये जो प्रॉब्लम है इसमें बहुत एक रेलिवेंट पॉइंट अगर आप समझोगे, इनइक्विटी। इनइक्विटी का मतलब देखो जिसके पास आपके पास रिसोर्सेस हैं, आपके पास पैसा है तो आप जाओ जाओगे और अपनी वैक्सीनेशन करा सकते हो, बट जिनके पास नहीं रिसोर्सेस हैं तो वो कई सारे प्रॉब्लम्स फेस कर सकते हैं। डिजिटल डिवाइड का भी प्रॉब्लम है, कोई रजिस्टर नहीं कर पा रहा है। इसलिए मैंने कल भी आपसे अपील की थी कि आपके जो भी जिन जो आपके ऊपर डिपेंडेंट हो, रिसोर्सेस नहीं हो, तो आप ज़रूर उनकी मदद करें। जैसे आपके मेड है या कोई भी हाउस में काम करता है, आसपास कोई है, तो उसको ज़रूर से आप हेल्प करें कोविन में रजिस्टर करके, और अगर आप अफोर्ड कर सकें तो आप उनको पे कर सकते हैं, मतलब अगर आपके हाउस वर्क कर रहे हैं, और इन केस अगर वो नहीं अवेयर हैं तो आप उनका जो है रजिस्टर कर सकते हैं कोविन ऐप में और आरोग्य सेतु में, और उनको वैक्सीनेशन का कराने के लिए मतलब अवेयर भी कर सकते हैं। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है, क्योंकि इसमें हमारा भी एक रोल अच्छा रहेगा। अब पॉइंट ये है कि जैसे प्राइवेट सेक्टर है, प्राइवेट सेक्टर में क्या है कि वो प्रोक्योर करेंगे, और कंपनी से अगर प्रोक्योर करे तो कंपनी भी इनको प्रेफर करेगी, क्योंकि कंपनी तुरंत पैसा इनको मिल जाएगा। प्राइवेट सेक्टर आपसे पैसा लेगी और वो अपना जो भी प्रॉफिटेबिलिटी है उसको मेंटेन करेगी। अब इनका मानना यह है कि 25% कई बार ज़्यादा है, मतलब जिस तरीके से अगर आप देखोगे 25% की बात की तो ये बहुत ह्यूज अमाउंट है। तो मतलब क्योंकि जब आपके पास, जब भी आपका इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है, आपका जो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है, जैसे पहले भी पोलियो है, जैसे बच्चों की जो टीका लगते हैं तो उसमें इम्यूनाइजेशन में प्राइवेट भी रहता पब्लिक, मतलब जो बच्चों के टीका अगर आप क्लिनिक में जाके करवाओगे किसी डॉक्टर के पास तो वो टीका अगर आप पोलियो और मम्स और ये मतलब रुबेला और ये सब का कराओगे तो एक टीका मतलब दो तीन टीके जो एक दिन में लगेंगे उनकी कीमत पाँच हज़ार, कहीं नौ हज़ार, कहीं दस हज़ार, अलग अलग टीके। और अगर आप सरकारी उसमें जाओगे तो फ्री में होगा। फिर बट फिर भी जिन्हें कई लोग सरकारी उसमें जाते हैं फ्री में भी कराते हैं, कई लोग वो पाँच हज़ार, नौ हज़ार, दस हज़ार रुपये भी पे करके कराते हैं। तो दोनों के पास ऑप्शन है। बट यहाँ पे देखो हो क्या रहा है कि हमें इसका इतना कंसर्न नहीं है, क्योंकि यहाँ पे सप्लाई है, मतलब ऐसा नहीं है कि जो गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट है वहाँ पे सप्लाई कंस्ट्रेंट है या फिर प्राइवेट उसमें सप्लाई कंस्ट्रेंट है, ओवर सप्लाइड है, मतलब चीज़ें जितनी चाहिए वो अपनी अवेलेबल है अलग अलग वैक्सीन के लिए। लेकिन अभी कोरोना केस में देखा जाए तो वैक्सीन की अवेलेबिलिटी भी बड़ा फैक्टर है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि जैसे जिनके पास रिसोर्सेज हो पच्चीस परसेंट है वो जल्दी से हो गया और वो तुरंत उनको वैक्सीनेशन मिल रहा है, और जिन जिनके पास रिसोर्सेस नहीं है उनको वैक्सीनेशन नहीं मिल रहा। तो यहाँ पे हमें इस इनिक्विटी को ब्रेक करने के लिए एक प्रॉपर डिसीजन मेकिंग को ध्यान में रखना है। तो ये ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, इस पर कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, आप रीड कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, next topic is related with the fossils. तो फॉसिल्स क्या होता है कि लगातार आपकी जैसे हज़ारों साल पहले, दस हज़ार साल पहले, बीस हज़ार साल पहले, सालों साल पहले क्या होता है कि पहले के टाइम पे आ, कई मतलब कई चीज़ें होती हैं, फिर आपको आज उसके बारे में वो कुछ आपको मिलता है, फिर आप उसको स्टडी करते हो तो उसको फॉसिल कहते हैं, है ना। तो अभी एक डायनासोर का फॉसिल मिला है, तो ये आपको नाम याद रखना है। जैसे ये पिक्चर अगर आप देखोगे तो ये ये है भारिता भारिताला सूचस तपानी, ठीक है। तो इसके बारे में आपको ध्यान, अच्छा आपसे कैसे मेंस में इसमें कोई प्रश्न नहीं बनेगा, लेकिन इसमें ये एक सिंपल सी चीज़ बन सकती है कि भारिताला सूचस तपानी रिसेंटली न्यूज़ में था, तो ये क्या है। सो आपको याद रखना है कि ये बहुत समय पहले एक डायनासोर था, मतलब रेप्टाइल के रूप में आप मान सकते हो, और ये इनका एक फेमस जो आपके साइंटिस्ट थे तपन रॉय चौधरी, उनके नाम पर रखा गया क्योंकि उन्होंने बहुत अधिक ये जो फॉसिल्स और इनकी स्टडी में एक बड़ा रोल प्ले किया है। ये जो रेप्टाइल है ये किस फैमिली से बिलोंग करता है, ये आपका इराइथ्रोसुचिडाई, इराइथ्रोसुचिडाई इस फैमिली से बिलोंग करता है। तो it's a reptile. तो अभी हाल में आपसे पूछे कि हाल में न्यूज़ में था भारिता लॉ सूचस तपानी क्या है, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि ये एक रेप्टाइल है जो कि जिन इसका इनके इन तपन रॉय चौधरी उनके नाम पे ये नाम आपका रखा गया है। नेक्स्ट देखते हैं, next is related with fall in e waste generation. इस पर भी ये मतलब हिंदू के पेपर में नहीं पब्लिश हुई है, वेबसाइट का टॉपिक है ये, fall in e waste generation, एक यूनिक कंसेप्ट है ये, fall in e waste generation. देखो हो क्या रहा है कि जो आ, एक बहुत अच्छा पॉइंट है इसमें कि अभी स्टडी हुई है e waste generation. E waste generation जैसे कोई भी इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट जब आप यूज़ करते हो, ख़राब हो गया, ख़राब हो गया तो आपको फेंकना है उसको। तो कोई भी जो इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट है, इलेक्ट्रॉनिक जो इक्विपमेंट है वो इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट आप प्रोड्यूस करते हो, और वो जो इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट आप प्रोड्यूस करोगे तो we can say electronic equipment जो आप प्रोड्यूस करोगे तो सॉरी जो आप यूज़ करोगे, यूज़ करने के बाद जो आपका मतलब वो वेस्ट हो जाएगा तो वो आपका इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट या ई वेस्ट हम कहते हैं। कहा यह गया कि अभी जो स्टडी हुई है कि पहले ट्वेंटी ट्वेंटी के पहले नाइन मंथ में जो कंजम्पशन है इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस का वो कंपैरेटिवली रिड्यूस हुआ है। ये जो है कंपैरेटिवली रिड्यूस हुआ है। जो लो और मिडिल इनकम कंट्रीज़ में है वो मात मतलब वो फॉल हुआ है बाय थर्टी परसेंट और हाई इनकम कंट्री में जो है वो फाइव परसेंट है। इन जनरल अगर आप ई वेस्ट की बात करो, क्योंकि अगर ज़्यादा कंजम्पशन होगा, ज़्यादा कंजम्पशन होगा तो ज़्यादा वेस्ट आपका जनरेट होगा। तो यहाँ पे कहा गया कि जो वेस्ट जनरेशन है उसमें बहुत फॉल हुआ है लो और मिडिल इनकम कंट्रीज़ में, और हाई इनकम कंट्रीज़ में जो ई वेस्ट जनरेशन है उसमें देखा जाए तो फाइव परसेंट है और फाइव परसेंट का फॉल है, और लो और मिडिल इनकम कंट्रीज़ में ई waste generation thirty five thirty percent का फॉल है। तो ये स्टडी भी की गई है और ये रिजल्ट पब्लिश किया गया United Nation University, UN Institute of Training and Research. अब ये इससे हमें क्या कंक्लूजन मिल रहा है? इससे हमें कंक्लूजन मिल रहा है कि जो kind of digital divide exist कर रहा है, मतलब इसका ये है कि कई सारे जो बड़े देश हैं they are continuously electronic devices equipment वो खूब यूज़ कर रहे हैं, तो खूब यूज़ कर रहे हैं तो इससे क्या है कि वो ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस तो ज़्यादा वेस्ट जनरेट करेंगे, जो बिल्कुल यूज़ नहीं कर रहे हैं कम यूज़ कर रहे हैं तो कम वेस्ट जनरेट करेंगे। तो जो डिजिटल डिवाइड जो देखने को मिल रहा है between rich and poor countries, वो इस पॉइंट को हाईलाइट कर रहा है। तो जो इनइक्वालिटी ई वेस्ट जनरेशन में है, it also highlight the growing digital divide between rich and poor countries. तो ये आप जब भी डिजिटल इनइक्वालिटी और ऐसा कोई प्रश्न आए तो इस स्टडी को कोट कर सकते हो, बिल्कुल इस स्टडी को कोट कर सकते हो based on on e waste generation. United Nation University की बात की जाए, यूनाइटेड नेशन यूनिवर्सिटी की बात की जाए, it is an autonomous component of United Nation General Assembly, जो कि कई सारे ह्यूमन सिक्योरिटी डेवलपमेंट वेलफेयर पर फोकस आपका करता है। तो आप ये याद रखना, जैसे क्या होता है कई बार आप देखोगे ना इधर कहीं घूम रहे होते हो हाईवे में आपको एक यूनिवर्सिटी मिलेगी कि कोई भी यूनिवर्सिटी उसका नाम रहेगा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी और इस तरह के, तो ये यूनिवर्सिटी मतलब ऐसा कहीं आपको दिख जाए यूनाइटेड नेशन यूनिवर्सिटी तो वहाँ जाकर एडमिशन नहीं लेना आपको। ये यूनाइटेड नेशन यूनिवर्सिटी क्या है, ये यूएन जनरल असेंबली का एक ऑटोनोमस कंपोनेंट है जो कि ह्यूमन सिक्योरिटी डेवलपमेंट और वेलफेयर पर फोकस करता है। United Nation Institute for Training and Research UNITAR की बात की जाए तो ये training arm of United Nation है, मतलब खास तौर से इंडिविजुअल को डेवलप करना, इंस्टीट्यूशन को डेवलप करना, ऑर्गेनाइजेशनल कैपेसिटी देश का है, दूसरे यूनाइटेड नेशन के स्टेक होल्डर्स उनके कैपेसिटी को डेवलप करना, तो ये आपका जैसे फुल फॉर्म ही देख लो, United Nation Institute for Training and Research, तो ये ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे ये स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाती है, इस पे इस पे कुछ जो पॉइंट्स है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और इसको आर्गूमेंट के रूप में बहुत जगह पे आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ये अगेन है। नेक्स्ट देखते हैं, next is related with the mission. देखो हमें हमेशा से रहा है रहा है एस्ट्रोनॉमर्स अगर देखो तो लगातार स्टडी करते रहते हैं, आ, लगातार स्टडी करते हुए गैलेक्सी के बारे में, सोलर सिस्टम के बारे में, एक्सो प्लैनेट के बारे में। कमेंट सेक्शन में let me know what is Goldilocks zone. Goldilocks zone क्या होता है, what is Goldilocks zone, ठीक है, पूछा हुआ UPSC के अंदर। तो वीनस के मिशन अगर आपको याद हो तो लास्ट क्लास में मैंने आपसे वीनस के दो मिशंस भी डिस्कस किए थे, नासा के दो मिशंस मैंने आपसे डिस्कस किए थे, ठीक है। तो अभी एक ये मिशन है एनविजन मिशन वीनस के लिए। तो एनविजन मिशन क्या है, यूरोपियन स्पेस एजेंसी का ये मिशन है और एनविजन जिसे कहा जा रहा है, और ये Maybe orbiter it will visit Venus sometime in twenty thirties. Recently देखो दा विंसी और वेरिटास, ये बहुत डिटेल में मैंने लास्ट क्लास में, मतलब लास्ट संडे को मैंने डिस्कस किया था। ये नासा के दोनों मिशन थे वीनस के लिए। अभी जो नासा के सपोर्ट से जो यूरोपियन स्पेस एजेंसी है उसने इस मिशन को लॉन्च करने की बात की जा रहा है और ये लगभग ट्वेंटी थर्टीज़ में ये आपका लॉन्च होगा, ये आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे रॉकेट्स जो एरियन सिक्स रॉकेट का इस्तेमाल होगा, ये मतलब कभी भी जब आप ऐसे बड़े मिशन को लॉन्च करने का सोचते हो तो ऐसा नहीं कि अभी आप चार महीने बाद लॉन्च कर दो, आप प्लान करते हो, मतलब सालों साल का प्लान होता है, फिर पूरा उस सिस्टम बनता है, उसमें सालों साल लगते हैं, फिर आप उस मिशन को लॉन्च करते हो, स्टडी करते हो, ये सारी चीज़। तो आपको याद रखना है कि हाल में एनविजन मिशन न्यूज़ में था, तो एनविजन मिशन क्या है, तो this is also very much important, तो आपको ये ध्यान में रखना है। ये हिंदू के पेपर में नहीं है, ठीक है, ये आपका आई थिंक वेबसाइट से है। नेक्स्ट देखते हैं कि आ, अच्छा दूसरा ये भी याद लो, जापान का अकात्सुकी स्पेसक्राफ्ट, ये भी इस प्लानट को स्टडी करेगा, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। तो यहाँ पे ऑलरेडी ई एस ए लेड मतलब यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने already Venus called Venus Express ये लॉन्च किया हुआ है, जो कि उसके एटमॉस्फेरिक रिसर्च पर स्टडी करेगा, वॉल्केनिक हॉटस्पॉट्स जो है जहाँ वॉल्केनिज्म है वहाँ के वो स्टडी करेगा। तो आपको वीनस एक्सप्रेस, आकात्सुकी स्पेसक्राफ्ट और एनविजन और ये सारे मिशंस आपको याद रखना है। दा विंसी, वेरिटास। तो देखो क्या होता है कि कई बार मान लो दस नंबर का question space technology, Venus missions ऐसा कुछ आपके लिए पूछ लिया, तैयार रहना चाहिए, दो चार मिशन नाम याद रहे तो क्या दिक्कत है, ठीक है, तो ये समझना है। नेक्स्ट, ये बहुत ही टेक्निकल टॉपिक है, इस पर एकदम आपको अपने कान को ओपन रखना है और जहाँ भी नहीं समझ में आए वहाँ पॉज करना है, दोबारा सुनना है इसको, ठीक है। ये क्योंकि कोरोना वायरस के मॉलिकुलर बेसिस पर ये एक स्टडी पब्लिश हुई है जिसमें आपको प्रीलिम्स बेस्ड प्रश्न बन सकता है। म्यूटेशन के बहुत सारे पॉइंट्स इसमें हाईलाइट आपके किए गए हैं, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। बहुत अल्टीमेट आर्टिकल है ये, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पेज में ही the Hindu के उसमें आपका पब्लिश हुआ है, तो इसको भी आपको ध्यान से देखना है। तो यहाँ पे लिखा molecular view of SARS C O V two the novel corona virus. तो ये पूरा का पूरा स्टडी आपका यहाँ पे मेंशनड है। बहुत सारे ऐसे इसमें कोई मेंस का प्रश्न नहीं बनेगा, बट इसमें कुछ चीज़ें जैसे डेल्टा वेरिएंट के बारे में, गामा वेरिएंट, बीटा वेरिएंट कुछ है तो ये क्या है, कुछ टाइप के ऑफ म्यूटेशंस हैं वो क्या है, तो ये इसकी बहुत अच्छा एक्सप्लेनेशन इसमें दिया हुआ है। इसमें आपके लिए क्या होगा, प्रीलिम्स के प्रश्न, क्योंकि जो प्रीलिम्स के अंदर साइंस के प्रश्न आते हैं आज के समय में, वो करंट बेस्ड जो स्टैटिक टॉपिक्स हम आएंगे। अब इसमें जो भी स्टेटमेंट आपको लिख जाएगा आप, आप इमेजिन नहीं कर पाओगे कि वो करंट से रिलेटेड है कि नहीं है, है ना। जैसे पिछली बार जीन एडिटिंग का एक स्टेटमेंट था, वो बेस्ड था चाइनीज़ के द्वारा जो साइंटिस्ट आपने उनका रिसर्च किया था दो हज़ार सत्रह अठारह में, एम्ब्रियोज पर उन्होंने जीन एडिटिंग अप्लाई की थी, जिसके लिए उनको दो साल की सज़ा भी हुई थी। तो उस पर बेस फिर UPSC ने दो हज़ार बीस में जीन एडिटिंग का एक स्टेटमेंट लिखा हुआ था। उसको आप कभी भी करंट अफेयर से लिंक नहीं कर सकते, बट आपको वो जो लाइन लिखी हुई थी कि एम्ब्रियोज में जीन एडिटिंग का एप्लीकेशन, वो आप ऐसा किसी स्टैटिक में भी आपको टॉपिक में नहीं, क्योंकि वो रिसर्च उस समय हुई थी और उस पर काफ़ी सारा मतलब आर्टिकल्स भी पब्लिश हुए थे जिस पर आपका प्रश्न बनता है। इसी तरीके से ये जो नॉलेज है, इस नॉलेज को भी आपको ऐसा ही यूज़ करना है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो ये आज एक आपका जो ऑप्शनल पर एक यूट्यूब सेशन है, ठीक है, तो रात को होगा, ऑलरेडी वो डेढ़ बजे शेड्यूल्ड है, बट वो सेशन आपका अराउंड नाइन थर्टी पी एम को होगा, ठीक है, नाइन थर्टी पी एम आज होगा। सो उसमें हम ऑप्शनल पर डिस्कशन करेंगे, आज ही वो सेशन है, तो उसको आप उसका हिस्सा बन सकते हैं। और एग्रीकल्चर की भी क्लासेस नेक्स्ट वीक से स्पेशल क्लासेस जो हैं वो स्टार्ट हो रही हैं, तो आप उसका भी हिस्सा बन सकते हैं, क्योंकि आप में से कई स्टूडेंट्स मुझे मैसेज भी कर रहे हैं। चलो यहाँ पे स्टडी जो है उसको समझते हैं। देखो प्रोटीन है, है ना, जैसे प्रोटीन है, अब प्रोटीन आपके मन में ऐसा जिम वाली प्रोटीन माइंड में नहीं आना चाहिए कि जो आपको डिब्बा में दे दी जाती है कि जाओ आप खाओ और बॉडी बनाओ, तो वो प्रोटीन नहीं। प्रोटीन जो आपके शरीर के स्ट्रक्चर के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। तो जो प्रोटीन है, ये प्रोटीन कई सारे जो अमीनो एसिड्स हैं उस अमीनो एसिड से बनी हुई। तो अमीनो एसिड्स लगभग बीस अमीनो एसिड्स हैं। तो ये जो अमीनो एसिड्स हैं, ये इनके मतलब कई अमीनो एसिड्स मिलकर डिफरेंट प्रोटीन्स आपकी क्रिएट करते हैं। और ये जो अमीनो एसिड्स हैं, मतलब इनके चार्जेस भी, मतलब पॉजिटिव, नेगेटिव, न्यूट्रल या स्टिकीनेस, ये बेसिक प्रॉपर्टीज़ आपकी होती हैं। जैसे क्या होगा कि अमीनो एसिड इस तरीके से आपकी इंटरेक्ट करेंगे, ऐसे जुड़ी रहेंगी, इस तरीके से अमीनो एसिड आपकी जुड़ी रहेंगी इस तरीके से, तो डिफरेंट प्रोटीन्स का फॉर्मेशन होगा। इन इनका डिफरेंट चार्ज होगा, पॉजिटिव, नेगेटिव, न्यूट्रल, इस तरीके से। अब क्या है कि कुछ प्रोटीन्स आपके या अमीनो एसिड सरफेस में आपके प्रेजेंट रहेंगे। जैसे अगर आप इस स्ट्रक्चर को देखोगे तो यहाँ भी क्या है, यहाँ भी इस कोरोना वायरस में ये भी प्रोटीन है, ये भी प्रोटीन है, ये आपका एनवेलप जो बन रहा है ये भी एनवेलप प्रोटीन है, ये स्पाइक प्रोटीन है। तो बहुत सारे अमीनो एसिड्स मिलकर ये स्ट्रक्चर इसका बनाते हैं। बहुत सारे जो अमीनो एसिड्स हैं वो इसका स्ट्रक्चर मिलकर बनाते हैं, जैसे सार्स सी ओ वी टू का ये वायरस है। अब ये जो ये जो प्रोटीन्स हैं, ये प्रोटीन्स, बहुत सी प्रोटीन्स आपका they will interact with different amino acids as well, और वो एक साथ मिलकर आएंगी। और क्या होता है कि फिर क्या है कि ये जो प्रोटीन्स हैं, ये जो डिफरेंट प्रोटीन्स सरफेस में प्रेजेंट हैं, दे विल बी रिकॉग्नाइज्ड. जैसे हमारे शरीर की एंटीबॉडीज़ हैं वो इस प्रोटीन को रिकॉग्नाइज कर लेंगी, या फिर किसी रिसेप्टर से, जैसे ह्यूमन सेल्स के ऊपर A C E two receptor present होता है, तो ये प्रोटीन जाके इससे चिपक जाएंगी और फिर सार्स सी ओ वी टू का वायरस अंदर चला जाएगा। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान, मतलब ये एक बेसिक पॉइंट है। जैसे स्पाइक प्रोटीन है वो कोरोना वायरस के ऊपर ये स्पाइक प्रोटीन है, ऐसा डंडा टाइप लगी होती है। सो दिस स्पाइक प्रोटीन, ये जो आप स्पाइक प्रोटीन देख रहे हो, this spike protein interact with the human A C E two receptor, और जो इन्फेक्शन है वो आपका इनिशिएट हो जाता है। So protein molecule is a chain of one two seven three amino acids, और कई सारे, मतलब इन जनरल अगर आप सार्स सी ओ वी टू के स्ट्रक्चर की बात करो तो इतने जो आपके अमीनो एसिड्स हैं, इन एडिशन कई सारे दूसरे जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक साथ आते हैं और ये स्पाइक स्पाइक जो प्रोटीन है ये आपका फॉर्म होता है। इसके अलावा फोर एट फोर ये पोजीशन है। अब क्या होता है कि जिससे डिफरेंट पोजीशनिंग, मतलब अलग अलग जो मॉलिक्यूल्स की बाइंडिंग की पोजीशन होती है, मान लो one two three four five six, इस तरीके से बाइंडिंग पोजीशंस, एक ने चार में बाइंड किया, एक में आठ में बाइंड किया, एक में फोर्थ पोजीशन में दूसरे ने बाइंड किया, तो ये ऐसा नाम रख दिया जाता है फोर एट फोर पोजीशन। तो जो फोर एट फोर पोजीशन है इसमें क्या है कि एक अभी जो आप लगातार सुनते जा रहे होगे कि ये वेरिएंट आ गया, ये वेरिएंट आ गया, ये कैसे वेरिएंट होता है, यहाँ पे प्रोटीन में भी बदलाव होता है। कैसे बदलाव होता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल कि for example it lies within the crucial motif that binds to the host receptor, E is the shorthand for glutamate. अब देखो ये जो ग्लूटामेट है, ई जो प्रेजेंट है, ई जो जिसका मतलब ग्लूटामेट है, it is we can say it is also an amino acid. Glutamate क्या है, ये भी एक अमीनो एसिड है। अब ये बदल जाता है, ग्लूटामेट की जगह अब के लाइसिन अमीनो एसिड आ जाता है विद पॉजिटिव चार्ज। अब देखो जहां पे पहले ई जो कि ग्लूटामेट था, ये ये अमीनो एसिड था, अब इसकी जगह क्या आ जाता है, आ जाता है एल जो कि इसका नाम क्या है, लाइसिन, जिसका चार्ज क्या है, पॉजिटिव। थोड़ा टेक्निकल है इसलिए ध्यान से समझना, ठीक है। तो E is replaced by L. तो जब ऐसी स्थिति आ जाती है तो जो वायरस है, अगर ऐसी स्थिति आ जाती है तो जो वायरस है, वायरस का आपका म्यूटेशन हो जाता है, जो वायरस है वायरस का आपका म्यूटेशन हो जाता है। ये म्यूटेशन आपको बीटा और गामा वेरिएंट्स में देखने को मिलता है, that E is replaced by L, ठीक है। जो ई है ग्लूटामेट जो कि नेगेटिव चार्ज है, it is replaced by K that is lysine which has a positive charge. So इस ये आपको म्यूटेशन आपको देखने को मिलता है बीटा एंड गामा वेरिएंट के अंदर। दूसरा पॉइंट अगर देखा जाए कि जो mutation has replaced negatively charge glutamate with positively charge lysine, जैसा अभी हमने देखा डेल्टा डेल्टा वेरिएंट जिसके अंदर जो म्यूटेशन प्रेजेंट है that is E four eight four Q mutation. अगर आपसे पूछे recently E four eight four Q news में था, ये क्या है, तो इट्स अ म्यूटेशन जो अभी डेल्टा वेरिएंट है उसमें आपको देखना है। तो यहाँ पे क्यू का मतलब क्या है, glutamine, glutamine which is not very different from glutamate. तो ग्लूटामेट uh, है, ग्लूटामेट की जगह यहाँ ग्लूटामीन है, but is neutral in charge and polar. तो यहाँ पे क्या है कि ग्लूटामेट की जगह ग्लूटामीन यहाँ पे प्रेजेंट है। तो यहाँ पे एक जगह ग्लूटामेट की जगह लाइसिन आ गया तो वो आपका दूसरा वेरिएंट बन गया, बीटा और गामा बन गए। ग्लूटामेट की जगह ग्लूटामीन आ गया तो यहाँ पे एक दूसरा वेरिएंट बन गया, दैट इज डेल्टा वेरिएंट. तो ये थोड़ा बेसिक एस्पेक्ट आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए। इसके बाद एक और म्यूटेशन है जिसका नाम है L four five two R. इसमें क्या है कि जो L is leucine uncharged sticky amino acid and R is the positively charge arginine. तो यहाँ पे क्या है कि ये जो आपका एक फॉर्म ऑफ म्यूटेशन है L four five two R, तो L four five two R में क्या है, L जो कि ल्यूसिन है it is replaced by arginine. तो यहाँ पे देखो तीन तरीके के म्यूटेशंस आपके हो गए, E is replaced by L beta और गामा में आ, आ, देखने को मिलता है, glutamate is replaced by Q that is glutamine, तो डेल्टा वेरिएंट हो गया। और ये एक नया वेरिएंट जैसे L four five two O R, तो L is replaced by A that is arginine, मतलब L is replaced by R that is arginine, तो ये आपका दूसरा म्यूटेशन हो गया। तो ये बेसिक म्यूटेशंस आपको देखने को मिलते हैं सार्स सी ओ वी टू के अंदर। तो प्रोटीन या अमीनो एसिड जो कि वायरस के स्ट्रक्चर को प्रोटीन्स बनाती हैं और प्रोटीन को बनाती हैं अमीनो एसिड। तो डिफरेंट अमीनो एसिड्स, बीस अमीनो एसिड्स आपकी प्रेजेंट है। इन अमीनो एसिड्स में जो बदलाव आपका कंटिन्यूस बेसिस पे होता है, सो इससे आपके डिफरेंट वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं वायरस के। इसलिए लगातार इसकी स्टडी करना जरूरी है, तभी आप नई दवाइयाँ बना पाओगे, नई चीज़ें आप डेवलप कर सकते हो। ठीक है, I hope ये चीज़ आपके क्लियर हो गया। थोड़ा सा टेक्निकल था ये, but again it's important. Next देखते हैं, Ghana plant five million trees in a single day. अगर आप सेशन लाइव देख रहे हैं, लाइक बटन जरूर से प्रेस करें और शेयर जरूर से करें। अब यहाँ पे क्या है, घाना का आप एग्जाम्पल मेंशन कर सकते हो। Ghana aim to plant at least five million trees, लगभग पाँच मिलियन जो ट्रीज हैं in a single day to help regrow the country's lost forest and curb the impact of climate change. ठीक है, तो पाँच मिलियन जो ट्रीज़ हैं घाना की अगर आप बात करोगे तो लगभग घाना का जो एम है टू प्लांट एटलीस्ट पाँच मिलियन जो ट्रीज़ हैं सिंगल डे में, इतना इन्होंने किया। और आप एग्जाम्पल के रूप में जैसे अब क्या है, अर्बनाइजेशन हो रहा है, डेजर्टिफिकेशन हो रहा है, तो नए नए मतलब प्लांट्स को प्लांट करना ज़रूरी है, मतलब अफॉरेस्टेशन करना ज़रूरी है। सो, बहुत ज़्यादा डिफॉरेस्टेशन हुआ था, फार्मिंग एक्टिविटीज़ एक्सपेंड हुई, माइनिंग एक्टिविटीज़ इम्पैक्ट हुई, आ, मतलब एक्टिविटीज़ हुई, लकड़ियाँ बहुत सारी आपकी काटी गई, ये सारी चीज़ें। तो फॉरेस्ट कवर बहुत अधिक था, लेकिन अब क्या forest cover mining activities even gold mining की वजह से काफ़ी आपका रिड्यूस होते गया। तो अब इसको रिकवर करने के लिए आ, जो एफॉरेस्टेशन है वो घाना के अंदर स्टार्ट किया गया। अब यहाँ पे एक नाम यहाँ पे याद रखना, ये ट्री बहुत नाम है क्योंकि न्यूज़ में है, ये हिंदू की वेबसाइट का आर्टिकल है, लिग्नम विटाई। लिग्नम विटाई क्या है, ये वर्ल्ड का strongest, one of the world's strongest hardwood है और ट्री ऑफ लाइफ, इसकी मेडिसिनल क्वालिटीज़ भी हैं, इसको ग्रो आपका किया जा रहा है। अभी हाल में ही घाना का घाना का ग्रीन घाना डे सेलिब्रेट आपका किया गया था, उसमें इन्होंने कहा कि हम इतने ट्रीज़ जो है वो लगाएंगे। तो एक एग्जाम्पल भी आप घाना का केस स्टडी दे सकते हो, कभी एनवायरनमेंट और इस टाइप का कोई प्रश्न आता है, बायोडाइवर्सिटी प्रोटेक्शन या कुछ ऐसा कोई प्रश्न आता है तो आप इसका एग्जाम्पल भी कोट कर सकते हो। ठीक है, कि आपका फाइव मिलियन से हंड्रेड मिलियन ट्रीज बाय ट्वेंटी ट्वेंटी फोर ये एम है। ग्रीन घाना डे सेलिब्रेट करना, लिग्नम विटाई जैसे, लिग्नम विटाई जो ये हाल में न्यूज़ में था, तो क्या है लिग्नम विटाई, तो यू नीड टू रिमेंबर कि लिग्नम विटाई एक ट्री है जिसका बहुत मजबूत हार्डवुड है, तो मतलब इसका टिम्बर इंडस्ट्री में भी काफ़ी एप्लीकेशन है। नेक्स्ट इज रिलेटेड, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आपका, रिलेटेड विद कोरल, कोरल्स। देखो हो क्या रहा है कि जैसे जितने भी अगर ये कोरल्स हैं, समुद्र के नीचे आपके कोरल्स प्रेजेंट होते हैं और ये कोरल्स के ऊपर मतलब प्रेजेंट है, इनके अंदर एल्गीज प्रेजेंट होती है जिन्हें कहा जाता है जूजैंथली एल्गी। अब होता क्या है कि अगर पानी का टेम्परेचर, जैसे पानी देख रहे हो, इसका टेम्परेचर बदलेगा, अगर सैलिनिटी बदलेगी तो व्हाट विल हैपन कि this coral will not be able to survive.
कुछ कोर अभी कोरल्स पर स्टडी कंटिन्यूस बेसिस में होता है। देखो ये कोरल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, इनको rain forest of the ocean भी कहा जाता है। तो यहाँ पे अगर देखोगे तो ये जो कोरल्स हैं, ये जो कोरल्स हैं, ये कोरल्स आपके कंटिन्यूस बेसिस पर अलग अलग विश्व के बहुत सारे जगहों पे प्रेजेंट है। लेकिन जो climate change, sea surface temperature high, marine heat waves आपको देखने को मिल रही है, because of that, उसकी वजह से कंटिन्यूस बेसिस में अगर देखा जाए उसकी वजह से ये जो कोरल्स है दे आर डाइंग। बट कुछ ऐसे कोरल्स हैं जो they are able to survive. ये बायोडाइवर्सिटी के लिए, मतलब मैराइन बायोडाइवर्सिटी के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कोरल्स की अगर बात करो दे आर वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आप मैराइन बायोडाइवर्सिटी के कंटेक्स्ट में देखोगे they are very much important. तो यहाँ पे जो मैराइन बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट, अगर मतलब हमें प्रोटेक्ट करना है तो कोरल्स को भी प्रोटेक्ट करना होगा, ये बहुत ज़रूरी है। अब इसमें एक, एक स्टडी पब्लिश हुई है, मतलब जो हिंदू में ही आर्टिकल ये छोटा सा ही है कि जो कुछ कोरल्स होते हैं वो टेम्परेचर चेंज या जो भी एनवायरमेंटल स्ट्रेस होता है, जो एनवायरमेंटल स्ट्रेस है उस एनवायरमेंटल स्ट्रेस को फेस कर लेते हैं, लेकिन कुछ कोरल्स नहीं कर पाते हैं। ऐसा क्यों है? तो यहाँ पे एक रिसर्च आई है, यहाँ पे आपको ध्यान में रखना, बहुत ही छोटा सा एक कॉलम है लेकिन ये आपको ज़रूर से याद रखना है एनवायरमेंटल कंटेक्स्ट में। तो यहाँ पे अगर देखोगे 2014-15 में ब्राउन राइस कोरल्स, ये आपको याद रखना ब्राउन राइस कोरल्स कहाँ लोकेटेड है, हवाई, हवाई आपके आइलैंड है, ठीक है, पैसिफिक ओशन में आइलैंड है, यूएसए का है ये। तो ब्राउन राइस कोरल्स हवाई में प्रेजेंट है। अब ये पूरे तरीके से ब्लीच्ड हो गए, लेकिन ब्लू राइस कोरल्स वो अपने आप को रिकवर कर गए। तो ये साइंटिस्ट भी सोचने लग गए कि कंटिन्यूस बेसिस में जो ओशन का टेम्परेचर बढ़ा, समुद्र का टेम्परेचर बढ़ा, तो जो ब्राउन राइस कोरल्स हैं हवाई के वो तो पूरे तरीके से ब्लीच्ड हो गए। ब्लीच्ड का मतलब क्या होता है, एक टर्म आप लोगों ने पढ़ा होगा, दैट इज कोरल ब्लीचिंग. ये टर्म आपने या मतलब पढ़ा होगा, that is coral bleaching. Coral bleaching में क्या है, जैसे ये आपका कोरल है और इसके ऊपर ये जूज़ैंथली एल्गीज हैं। अब क्या होता है कि अगर ओशन का टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये एल्गीज मर जाएंगी और एकदम आप ये मानो कि जैसे प्रचार देखा होगा ना हैप्पी डेंट का, कि हैप्पी डेंट का खाने के बाद और फिर एकदम दांत चमकते, उस तरीके कोरल्स एकदम सफ़ेद हो जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पे जूज़ैंथली एल्गीज मर जाएंगी तो we call it as bleached coral. तो जो blue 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 rice coral हैं वो तो सर्वाइव कर गए ब्लीचिंग से, टेम्परेचर बढ़ने से की वजह से, मतलब वो भी ब्लीच्ड होने चाहिए थे लेकिन वो ब्लीच्ड नहीं हुए, वो उन्होंने अपने आप को रिकवर कर लिया, वो फेस कर गए उसको। लेकिन brown rice coral they were not able to survive. तो साइंटिस्ट भी सोचने लग गए कि यार ये क्या है, मतलब ऐसा क्या हो गया है कि ये सर्वाइव कर पा रहे हैं वो सर्वाइव नहीं कर पा रहे हैं, ऐसा क्या है। तो उन्होंने स्टडी कैरी आउट की, they carried out study and based on their study उन्होंने कुछ पॉइंट्स आपके सामने रखे। सो हवाई के जो ब्लू राइस कोरल्स है they have a deep blue pigment. क्या होता है कि ये बहुत ही सुनने में आपको आ, मतलब इंटरेस्टिंग लग सकता है कि इन ये क्या है कि जो जूज़ैंथली एल्गीज इन कोरल के टिश्यूज़ के अंदर प्रेजेंट है, जो जूज़ैंथली प्रेजेंट है in that live inside the coral tissue, ये एक ब्लू पिगमेंट प्रोड्यूस करता है और ये जो ब्लू पिगमेंट है ये सनस्क्रीन का काम करता है। जैसे आप देखोगे कई सारे जो खिलाड़ी होते हैं जब धूप में खेलते हैं तो बहुत कुछ मुंह में लगा के रखते हैं वाइट कलर का। पर्पस क्या होता है कि वो सन की जो हीट है उससे वो बचना चाहते हैं, इस तरीके की स्किन ब्लैक ना हो जाए, इस तरीके से आ, आ, इस तरीके से वो कई प्रयास करते हैं। तो ये एक जो वी कैन से कि आ, जो ब्लू राइस कोरल्स हैं, ये ब्लू राइस कोरल्स एक बहुत यूनिक मतलब बिहेवियर शो कर रहे हैं कि जूजैंथली जो प्रेजेंट है इनके कोरल के अंदर, ये एक ब्लू कलर का पिगमेंट प्रोड्यूस करता है। ब्लू कलर का पिगमेंट मतलब आप ये मानो ब्लू कलर का एक चिपचिपा सा कुछ प्रोड्यूस करता है जो कि इस कोरल के लिए सनस्क्रीन का काम करता है, और सनस्क्रीन का काम करता है मतलब जो हीट है उससे बचाता है। सो यहाँ पे क्या है, इस पिगमेंट के अंदर एक प्रोटीन होता है जिसका नाम है क्रोमोप्रोटीन, जो कि हार्मफुल यूवी रेडिएशन को फिल्टर कर देता है। तो ये आपको याद रखना है कि क्रोमोप्रोटीन रिसेंटली न्यूज़ में है, किस लिए है। दूसरा आप ये भी याद कर सकते हो क्योंकि कोरल ब्लीचिंग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप उस पर अगर आप किसी इवन आप शंकर आईएएस की किताब पढ़ोगे तो ये ये चीज़ें उसमें नहीं लिखी होंगी, उसको अपडेट होने में अभी समय लगेगा, मतलब हो सकता है अगले साल के इशू में ये वो अपडेट कर लें। लेकिन ये जो स्टडी है ये अभी आपकी सामने आई है related with this this particular coral, that is blue rice coral. Blue rice coral, ये आपको याद रखना है। अब देखो कई बार क्या होता है, कई किताबें या कई टेस्ट सीरीज़ और सब क्या करते हैं, जैसे मान लो इस बार UPSC का पेपर हुआ 2020 का मान लो हुआ था, अब उसमें जो क्वेश्चन आएगा वो क्या करेंगे, नेक्स्ट इशू में उस टॉपिक को अपने उसमें इंक्लूड करेंगे। तो जब पुराना बच्चा नया बच्चा जब पढ़ाई करेगा तो उस किताब को पढ़ेगा और किताब को पढ़ेगा, उसको लगेगा कि यार इस किताब को पढ़ने से ये प्रश्न आया। असल में उल्टा हुआ है। उल्टा कैसे हुआ है कि 2020 का पेपर देख के उस टॉपिक को इंक्लूड किताब में किया गया। तो ये चीज़ आप ध्यान रखो, क्योंकि आपको तो इस साल इस साल दे, देना है चीज़, आपको अगले साल नहीं ध्यान रखना। तो यहाँ पे ये ये चीज़ें कई स्ट्रेटजी अपनाई जाती हैं। मान लो क्या करते हैं कि 2020 है या 21 का है, 21 का पेपर आएगा, फिर अपने टेस्ट सीरीज़ में क्वेश्चन डाल देंगे और आपको सर्कुलेट कर देंगे, तो आप देखोगे कि अरे ये तो क्वेश्चन इस टेस्ट सीरीज़ से है। तो ऐसा नहीं होता है। आपको ये समझना है कि ऐसे हमें जब भी हम कोई चीज़ स्टडी करते हैं तो उसको प्रॉपरली आप स्टडी करो, शॉर्टकट हमें नहीं अपनाना चाहिए, that is very much required. और सभी से मेरा रिक्वेस्ट हमेशा से रहता है कि आप ज़रूर से नोट्स प्रिपेयर करें। ये पीडीएफ तो आपसे मैं शेयर करता ही हूँ, लेकिन आप नोट्स ज़रूर से प्रिपेयर करें क्योंकि वो ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, संडे का जो सेशन होता है, संडे के सेशन में हम लोग ये सारी चीज़ें डिस्कस भी करते हैं, ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट, साइंस के टॉपिक, आज इतने सारे टॉपिक्स आपके डिस्कस भी हो गए। चलो क्वेश्चन भी दिखा मतलब कर लेते हैं। कॉफ़ी विल्ट डिसीज़ अभी न्यूज़ में था। कॉफ़ी विल्ट डिजीज़ क्या है? So consider the following statement about coffee wilt disease, recently news में था। It is a common wilt that result in complete death of coffee trees. Coffee trees का पूरे तरीके से डेथ हो जाता है, complete death of coffee trees in it infects, caused by fungus Fusarium xylorhidoides. In 1927 coffee wilt disease was first observed in Central African Republic where it developed slowly and went on to cause two epidemic between 1930s and 1960s. अब देखो यहाँ पे ये तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं। देखो होता क्या है कि जैसे ह्यूमंस को बहुत सारे डिजीज़ होते हैं, इसी तरीके से कई सारी जो डिजीजेज हैं वो प्लांट्स को भी होती हैं। अभी हाल में इस पर एक आर्टिकल भी पब्लिश हुआ था, एक स्टडी पब्लिश हुई थी कॉफ़ी विल्ट डिजीज़ के ऊपर। तो ये क्या है, ये ये डिजीज़ है, मतलब क्या है, एक एक फंगस है जिसका नाम फ्यूसेरियम जाइलेरियोडेस है, तो ये फंगस से बीमारी होती है कॉफ़ी ट्रीज़ पे, और जब वो बीमारी आपकी होती है तो फिर वो कॉफ़ी ट्री ग्रो नहीं कर पाएगा। जैसे इंसान अगर बीमार हो गया तो उसकी एफिशिएंसी जो है ख़त्म हो जाती है, और अगर बीमारी ज़्यादा बढ़ जाए तो बहुत प्रॉब्लम होती है। इसी तरह के प्लांट्स के अंदर भी फंगस, बैक्टीरिया, वायरस भी बीमार प्लांट को करते हैं, बट वो अलग तरीके से देखने को मिलता है कि क्या होगा, प्लांट पूरे मर जाएंगे, आपका जो प्रोडक्शन है वो रिड्यूस हो जाएगा। तो 1927 में ये फर्स्ट कॉफ़ी विल्ट डिजीज़ पहली बार सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक में देखने को मिला था, और वहाँ भी महामारी, प्लांट के कंटेक्स्ट में महामारी नाइनटीन थर्टीज़ और सिक्सटीज़ में हुई थी। तो ये तीनों स्टेटमेंट्स आपके सही हैं। प्लांट की जो महामारी है और भी खतरनाक हो जाती है, क्योंकि प्लांट को आप क्वारंटीन तो करोगे नहीं, और प्लांट के द्वारा जो प्रोड्यूस्ड चीज़ें हैं प्लांट के द्वारा, अच्छा प्लांट के केस में भी एक क्वारंटीन शब्द इस्तेमाल होता है, वो एक अलग है फाइटोसैनिटरी मेजर के लिए, लेकिन आप प्लांट्स पर अगर कोई भी महामारी हो जाएगी तो फूड सिक्योरिटी बहुत अफेक्ट होगी, ये ध्यान रखना। तो यहाँ पे आंसर वन टू थ्री है। नेक्स्ट देखो, बिटवीन नाइनटीन सेवेंटी से two thousand mangrove forest have lost about forty percent of their cover. Food system caused a three fourth of all greenhouse gas emission. Animal agriculture not only emits ten to hundred times more greenhouse gases per unit product than uh, plant based food, they also use ten to hundred times more land. तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, ये फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, डेटा आप नोट कर लो। यहाँ पे ये जो food system causes causes third of all green house, तो वन थर्ड जो of all green house gas emission वो फूड सिस्टम है। तो जैसे आप खुद भी देख सकते हो कि थ्री फोर्थ तो बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो आप इसको भी ऐसा मतलब लॉजिक लगाओगे तो गलत कर सकते हो। थ्री फोर्थ तो अगर थ्री फोर्थ फूड सिस्टम से ही होगा तो फिर इंडस्ट्रीज़ क्या करेंगी, तो वन थर्ड फूड सिस्टम से है आपका लगभग। तो ये आप याद रखो, आंसर है that is B, one and three. Next देखते हैं, consider the following statement about brood X. Brood refers to a population of seed, uh, cicadas that is isolated from other population because of the difference in their year of emergence or locality. Brood X started emerging in May and will be around until the end of June. The time when they decide to emerge is depend on weather, specifically when the ground temperature reaches about thirty-seven से thirty-eight percent. अब देखो ये जो ब्रूड एक्स है ये बहुत अधिक अभी इस समय आपका uh, जो है न्यूज़ में भी था। न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि यूएसए की कई सारी ऐसी जगह, यूरोप में कई सारी ऐसी जगह जहाँ पे ये छोटे छोटे कीड़े टाइप होते हैं, ये एकदम से निकलते हैं बाहर को, ज़मीन से नीचे से ऊपर की तरफ निकलते हैं। तो ये एक काफ़ी समय तक ज़मीन के अंदर रहेंगे, फिर एकदम से निकलेंगे। तो टेम्परेचर सत्ताईस से अड़तीस डिग्री सेल्सियस इनके लिए आपका फिजिबल नहीं रहता। यहाँ पे जो टेम्परेचर फिजिबल है वो है लगभग सत्रह से अठारह डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो ये आपका गलत है। और ब्रूडेक्स स्टार्टेड मई में निकलते हैं और फिर उसके बाद जून तक आपके रहते हैं। इसका मतलब है पॉपुलेशन ऑफ सिकाडस जो कि दूसरी पॉपुलेशन से आपके अलग हो जाते हैं because of the difference in the year of emergence of और लोकेलिटी। जब ये आपके इमर्ज होते हैं तो ये आपके अलग हो जाते हैं। तो ये आपको याद रखना है कि ब्रूडेक्स क्या है, रिसेंटली न्यूज़ में था। सो आज के लिए इतना ही। I request you all कि लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें, और आपके लिए important information sixteen of June last date है इस ऑफर को अवेल करने के लिए। एग्रीकल्चर ऑप्शनल ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है मेरे प्रोफाइल में जुलाई फर्स्ट July five paper one, July thirteen paper two. अभी आप अगर कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लोगे using the code S P L I V E, तो ये जो अमाउंट है it will reduce by thirty five percent, जो कि ह्यूज डिस्काउंट है, इसका बेनिफिट आप उठा सकते हैं। और इसके अलावा भी आप कई सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे आपको बुकलेट्स मिलेंगी, वो आप उसका बेनिफिट उठा सकते हो। बीस बुकलेट्स हैं, लोन भी आप अवेल कर सकते हैं। तो सारी बेनिफिट्स आपको एक्स्ट्रा मंथ्स भी मिलेंगे। तो मेगा सब्सक्रिप्शन ऑफर का लास्ट दिन है सिक्सटीन ऑफ जून, तो कुछ दिन ही है, तो आप ज़रूर से ज्वाइन करें। लिंक आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, है। सो आज के लिए इतना ही। आप ऑप्शनल के बारे में एक सेशन आज होगा नाइन थर्टी पी एम को, तो उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। सो आज के लिए इतना ही। Thank you everyone and let's crack it.